मैं आदरणीय बैरागी जी से सादर अनुरोध करता हूं कि वे कृपा पूर्वक यहां अपनी कविता का दान दें। आप सब हमारे मंच के सबसे बड़े शिखर पुरुष के लिए एक बार जोरदार तालियां हाथ उठाकर बचाकर उनका आदर दें। आदरणीय बैरागी।
जो भी जवान हो सुन ले, उम्र कितनी है इससे फर्क नहीं पड़ता, पर जवान है तो सुनो। एक बाती के लिए जो उम्र भर जिंदा रहा,
एक बाती के लिए जो उम्र भर जिंदा रहा,
एक बाती के लिए जो उम्र भर जिंदा रहा और वो भी ना मिली तो बहुत शर्मिंदा रहा।
वाह।
उस दीप से मैं कह रहा हूं, उस दीप से मैं कह रहा हूं, इस तरह रो नहीं, अच्छी भली जिंदगी को इस तरह खो नहीं।
वाह,
एक बाती के लिए मित्रों, यहाँ सब रंगों की कविता हुई है और मेरी एक पंक्ति पर से ही मुझे आपसे दाद चाहिए। एक बाती के लिए जो उम्र भर जिंदा रहा और वो भी ना मिली तो बहुत शर्मिंदा रहा। उस दिए से कह रहा हूं, इस तरह रो नहीं, अच्छी भली जिंदगी को इस तरह खो नहीं। स्नेह को साधे बिना, स्नेह को साधे बिना धरती नहीं हिल पाएगी। आग को जिंदा रखो, सौ बातियां मिल जाएंगी।
आ क्या बात है, आ बाबा, आग को जिंदा रखो, सौ बातियां मिल जाएंगी।
आग को जिंदा रखो, एक बाती के लिए। ए भाई, एक दूसरे को मत देखो, मुझे देखो, तुम सब एक बत्ती के लिए मारे मारे फिरते हो। मुझे पता है बेटे, <laughs> तुम्हारी उम्र के मेरे पोते हैं, इसलिए कह रहा हूं। एक बाती के लिए जो उम्र भर जिंदा रहे और वो भी ना मिली तो बहुत शर्मिंदा रहे। उस दिए से कह रहा हूं, इस तरह रो नहीं, अच्छी भली जिंदगी को हाय रे इस तरह खो नहीं। स्नेह को साधे बिना धरती नहीं हिल पाएगी, आग को जिंदा रखो, सौ बातियां मिल जाएगी। और लीजिए, दांत भी चाहिए मुझे, ताली वाली बजे बजे नहीं बजे उससे मुझ पर कोई फर्क नहीं पड़ता। सुनो आप, हे अमावस्या लड़ाई,
वाह,
जो भी कवि, सर थोड़ा सा सुन लीजिएगा, हे अमावस्या लड़ाई, आप सब जिंदगी में किसी न किसी अंधेरे से लड़ रहे हैं, इसलिए कह रहा हूँ।
है अमावस्या लड़ाई।
चाहे प्यार का अंधेरा हो, चाहे पैसे का अंधेरा हो, चाहे सत्ता का अंधेरा हो, पद का अंधेरा हो, चाहे किसी का हो, आप सब किसी न किसी अंधेरे से लड़ रहे हैं। है अंधेरे से लड़ाई, है अमावस्या लड़ाई, युद्ध है अंधियार से, इस लड़ाई को लड़े हम कौन से हथियार से?
वाह। वाह।
इस लड़ाई को लड़ें हम कौन से हथियार से?
हम कौन से हथियार?
तो एक नन्हा दीप बोला, एक
नन्ना दीप बोला,
नन्हा दीप बोला, मैं उपस्थित हूँ यहाँ, रोशनी की खोज में आप जाते हैं कहाँ? बस आपके परिवार में नाम मेरा जोड़ दें, आप खुद अंधियार से यारी निभाना छोड़ दें। <laughs> ध्यान रखो मित्र,
बहुत अच्छा।
हम तीन, हम तीन लोग यहाँ बैठे हुए हैं और तीनों अलग अलग पार्टियों के, मैं तीनों का नाम नहीं लेता है, और तीनों की कहीं ना कहीं सरकारें हैं और सक्रिय हैं आज भी राजनीति में तीनों, इसलिए कह रहा हूं मैं आपसे। गौर चाहूंगा दीपक, है अमावस्या लड़ाई, युद्ध है अंधियार से, इस लड़ाई को लड़े हम कौन से हथियार से?
कौन से हथियार से?
एक नन्हा दीप बोला, मैं उपस्थित हूँ यहाँ, रोशनी की खोज में आप जाते हैं कहाँ? आपके परिवार में <laughs> नाम मेरा जोड़ दें, बस आप खुद अंधियार से यारी निभाना छोड़ दें। ये राजनीति पर चस्पा होती है चीज़, इसलिए कह रहा हूँ मैं आपसे, यदि अंधेरा छा गया मित्रों, सर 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 सर, यदि मुझे देखो, मैं देखने लायक नहीं हूँ पर सुनने लायक तो हूँ यार, ऐसा क्या करते हैं, देखो तो यदि अंधेरा छा गया, सबसे कह रहा हूँ मैं, सारे मंच से भी कह रहा हूँ, चूंकि इनमें सीनियर पोइट माना जाता है मुझे, यदि अंधेरा छा गया तो इस तरह चीखो नहीं, यदि अंधेरा छा गया तो इस तरह चीखो नहीं, कायरों की भीड़ में नारे नए सीखो नहीं,
वाह। वाह।
कायरों की भीड़ में नारे नए सीखो नहीं, तुम रणांगण में खड़े हो, युद्ध कौशल खुद चुनो, आहुति खुद की लगाओ और खुद समिधा बनो।
नारे न, वाह।
सूर्य तो अपने समय पर आप ही आ जाएगा, सूर्य तो अपने समय पर आप ही आ जाएगा।
अपने समय पर आप ही आ जाएगा।
इस भ्रम में ये अंधेरा देश को खा जाएगा।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे,
हम खुद कहाँ लड़ते हैं, हम तो ढूंढते हैं कि जो हमारे लिए लड़े।
अच्छा है, बहुत अच्छा। हम्म।
इसलिए कह रहा हूं, यदि अंधेरा छा गया तो इस तरह चीखो नहीं, कायरों की भीड़ में नारे नए सीखो नहीं, तुम रणांगण में खड़े हो, युद्ध कौशल खुद चुनो, आहुति खुद की लगाओ और खुद समिधा बनो।
देखो नहीं,
सूर्य तो अपने समय पर आप ही आ जाएगा, इस भ्रम में ये अंधेरा देश को खा जाएगा। और अर्ज कर रहा हूँ, विनीत निकल गए?
हाँ, सूरज ढूंढने,
अच्छा ठीक है, हाँ मैं सम-, समझ के ठीक है, नहीं, कोई ऐसी बात नहीं है।
चांदनी लेके।
ये घड़ी बिल्कुल नहीं है शांति और संतोष की।
वाह,
आइए, ये घड़ी हम एक दूसरे को उत्तर नहीं दे रहे हैं, एक दूसरे प्रश्न नहीं कर रहे हैं।
ये घड़ी बिल्कुल नहीं है
देख रहे हैं, आप देखते हैं कि मैं मंच छोड़ कर के कहीं जाता नहीं हूँ, पूरा Kavi Sammelan सुनता हूँ कि भाई आज की पीढ़ी ने क्या लिखा है, पता तो चले हैं, वरना लोग उठ अपना पढ़ करके चले जाते हैं। मैं देख रहा हूँ मेरे पास वाली सीटें दोनों खाली हो गई, चले गए, उनको जाना है, इसलिए अर्ज कर रहा हूँ ये घड़ी बिल्कुल नहीं है शांति और संतोष की। सूर्य निष्ठा संपदा होगी गगन के कोष की।
सूर्य निष्ठा। वाह,
ये धरा का मामला है, घोर काली रात है, और कौन जिम्मेदार है ये सभी को ज्ञात है। ये धरा का मामला है, ये धरा का मामला है, घोर काली रात है, और कौन जिम्मेदार है ये सभी को ज्ञात है।
घोर काली रात है, कौन जिम्मेदार।
अरे रोशनी की खोज में किस सूर्य के घर जाओगे?
आहा,
रोशनी की खोज में किस सूर्य के घर जाओगे?
किस सूर्य के घर जाओगे,
दीप निष्ठा को जगाओ, अन्यथा मर जाओगे। रोशनी की खोज में किस सूर्य के घर जाओगे? दीप निष्ठा को जगाओ, अन्यथा मर जाओगे।
अन्यथा।
और मित्रों, जब धरा पर धांधली करने लगे पागल अंधेरा, जब धरा पर धांधली करने लगे पागल अंधेरा, और मावस धौंस देकर छीन ले तुमसे सवेरा, तब तुम्हारा हार कर यूं बैठ जाना बुजदिली ये पाप है।
वाह,
आज की इन पीढ़ियों का बस यही संताप है। जब धरा पर धांधली करने लगे पागल अंधेरा, और मावस धौंस देकर छीन ले तुमसे सवेरा, तब तुम्हारा हार कर यूं बैठ जाना बुजदिली ये पाप है। आज की इन पीढ़ियों का बस यही संताप है। हाय रे, अब भी समय है, आग को अपनी जगाओ, बाट मत देखो सुबह की, प्राण का दीपक जलाओ। बाट मत देखो सुबह की, प्राण का दीपक जलाओ।
प्राण का दीपक
और अर्ज कर रहा हूं, जी हाँ, कविता का मंच है और बहुत गंभीरता से अर्ज कर रहा हूं, मत करो परवाह कोई क्या कहेगा।
वाह,
सत्तन, थोड़ा तुमसे सहारा चाहिए मुझे, कुमार तो सहारा दे ही रहा है। मत करो परवाह कोई क्या कहेगा, इस तरह तो वक्त का दुश्मन सदा निर्भय रहेगा।
कोई क्या कहेगा। वाह,
सब्र का ये बांध तुमने पूछ कर किससे बनाया?
आहा, वाह वाह वाह।
ध्यान चाहूंगा, सब्र का ये बांध तुमने पूछ कर किससे बनाया?
सब्र का यह बांध तुमने पूछकर किससे बनाया?
वह कौन है जिसने तुम्हें इतना सहन करना सिखाया?
अच्छा है, बहुत अच्छा है। कौन है जिसने तुम्हें
मत करो परवाह, मत करो परवाह, कोई क्या कहेगा। इस तरह तो वक्त का दुश्मन सदा निर्भय रहेगा। सब्र का ये बांध तुमने पूछकर किससे बनाया?
पूछकर किससे बनाया?
वो कौन है जिसने तुम्हें इतना सहन करना सिखाया? तोड़ दो ये बांध, बहने दो नदी को, दांव पर खुद को लगाकर धन्य कर दो इस सदी को। ध्यान चाहूंगा मित्रों,
अच्छा है, दाव पर खुद को लगाकर धन्य कर दो इस सदी।
धन्य कर दो इस सदी को। और मैं समय पर कह रहा हूं,
वाह दादा,
क्या पढ़ें, मैं समय पर कह रहा हूं। और अब क्या शेष है जवानों, ये पंक्ति भगवान करे तुम्हारे भाग्य में विधाता ने नहीं लिखी हो, और लिखी हो तो अपने हाथ से मिटाओ। मैं समय पर कह रहा हूं, और अब क्या शेष है, तुम निरंतर बुझ रहे हो, बस इसी का क्लेश है।
समय
तुम निरंतर बुझ रहे हो, बस इसी का क्लेश है।
अच्छा है, बस इसी का
जो दिया बुझकर पड़ा हो वो भला किस काम का।
वाह,
जो दिया बुझकर पड़ा हो वो भला किस काम का।
बुझकर पड़ा हो वो भला,
यह समय बिल्कुल नहीं है ज्योति के विश्राम का। यह समय,
या बिल्कुल नहीं है ज्योति के विश्राम, के विश्राम का।
यह समय बिल्कुल नहीं है ज्योति के विश्राम का। आज यदि तुमने अंधेरे से लड़ाई छोड़ दी, जी हां, हम तीनों पार्टियों के लोग हैं, आज यदि तुमने अंधेरे से लड़ाई छोड़ दी तो समझ लो रोशनी की चूड़ियां घर में बिठाकर तोड़ दी। तो समझ लो रोशनी की चूड़ियां घर में बिठाकर छोड़ दी। और आइए एक आप सब लिख सकते हैं, मेरे बाद मुझे जिंदा रखने वाला ये छह पंक्तियों का एक छंद और पढ़ करके मैं आपको धन्यवाद दे लूँगा। यूँ तो आप कहो मैंने लाल किले पर सात बजे सवेरे कविताएं पढ़ी हैं। सवेरे सात बजे लाल किले पर मैंने कविताएं पढ़ी हैं। कवि सम्मेलन ख़त्म होना मुश्किल है। आज की भी यही स्थिति है। साढ़े ग्यारह बजे सरस्वती वंदना हुई थी और कुल मिलाकर के अभी पौने चार बज रहा है।
दोस्तों, तो Kavi Sammelan का समय तो उतना का उतना ही है जितना Kavi Sammelan होता है, उसमें कम ज़्यादा नहीं हुआ है, उतना ही है। लेकिन आप साढ़े ग्यारह बजे अगर सरस्वती वंदना शुरू करेंगे तो फिर अंतिम कविता का आते आते तो बस ऐसे ही लोग बचेंगे। बहनें बैठी हुई हैं, हज़ारों बैठे हुए हैं, लड़के बच्चे सब मित्र लोग। और मुझे खुशी इस बात की है कि कम से कम कविता की प्रतीक्षा में लोग बैठे रहते हैं कि अब तो कविता होगी, अब तो कविता होगी, अब तो कविता होगी, अब तो कविता होगी, अब तो कविता होगी। ऐसा कहीं नहीं होता जहाँ कविता की प्रतीक्षा में लोग बैठे रहते हैं। आप सब बैठे हुए हैं कविता की प्रतीक्षा में। और मेरी बात तो कुमार पढ़ेगा, कविता के सिवा उसने लिखा ही कुछ नहीं है। सही बात तो यह है कि कविता उसने तो जो कुछ लिखा है कविताएं हैं, और मुझे प्रसन्नता है। तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, बहुत हल्का छंद है <laughs> लेकिन ध्यान देना इस चीज़ पे। हमने पढ़ा है कि करोड़ों सूरज है आकाश में, और आपने पढ़ा होगा करोड़ों सूरज है, लेकिन ये छह पंक्तियाँ याद दिला देगी। आज मैंने सूर्य से बस जरा सा यूं कहा,
आहा, आपके साथ, वाह वाह, आज मैंने
मेरी कविताएं आज के प्रधानमंत्री के सामने कुमार विश्वास पढ़े, वो लोग मुझे टेलीफोन करें कि साहब आपकी कविताएं पढ़ रहा है वो। मैंने कहा कि उस लोहार का नाम बताओ जिसने पहली तलवार बनाई हो। हमारा काम है तलवार बना देना। जो योद्धा होता है उस तलवार का उपयोग जहाँ भी उसको आता है वहाँ पर करता है।
क्या बात,
ऐसी क्या बात।
आज मैंने सूर्य से,
जो योद्धा होता है, हम तो लोग सब लोहार बैठे हुए हैं, तलवारें ले ले करके तलवारें बना करके भूल जाते हैं। आज मैंने सूर्य से बस जरा सा यूं कहा कि आपके साम्राज्य में इतना अंधेरा क्यों रहा।
मैंने यूं कहा वाह,
बहुत आसान सी पंक्तियां आप लिख सकते हो, बहुत आसान है।
क्या बात है भाई, वाह वाह वाह,
आज मैंने सूर्य से बस जरा सा यूं कहा कि आपके साम्राज्य में इतना अंधेरा क्यों रहा।
बस जरा सा यूं कहा, आपके
तो तम तमा कर वो दहाड़ा, तम तमा कर वो दहाड़ा, मैं अकेला क्या करूं, तुम निकम्मों के लिए मैं ही भला कब तक मरूं। <laughs> तम तम तमा कर वो दहाड़ा, मैं अकेला क्या करूं, तुम निकम्मों के लिए मैं ही भला कब तक मरूं।
मैं अकेला क्या करूं,
सूरज कहता है आकाश की आराधना के चक्करों में मत पड़ो।
आकाश क्या बात है ये,
आकाश की आराधना के चक्करों में मत पड़ो। संग्राम ये घनघोर है, कुछ मैं लड़ूं कुछ तुम लड़ो।
बहुत अच्छा, बहुत।